Major steps for preparation of a cross-cultural research. Step 1, describe a problem you have to investigate. Review the scholarly literature. आपने एक चीज़ देखना चाहते हैं, आपने उसके बारे में जो पहले काम हो चुका है उसको देखें। स्टेप टू, अपनी रिसर्च का गोल डिफाइन करें। आपने डिस्क्राइब करनी है, एक्सप्लेन करनी है, तो वो आपका मेथड फिर डिफरेंट हो जाएगा, या आपने उसके बारे में कोई प्रिडिक्शन करनी है या कंट्रोल करना है, उसके हिसाब से फिर आप हाइपोथेसिस बनाते हैं। आप दो स्ट्रेटजीज कर सकते हैं, इंडक्टिव या डिडक्टिव। या तो आप डेटा को देख के फिर थ्योरी बनाएं, या आप थ्योरी से लेके और कहें कि थ्योरी ये कहती है कि लोग इस तरह करते हैं इस माहौल में, तो उसके हिसाब से डाटा इकट्ठा करें। फिर आप सैंपल आइडेंटिफाई करें किन लोगों पे करना है, डिज़ाइन या मेथड जो है अपने प्रोजेक्ट का वो डिसाइड करें। फिर पायलट स्टडी करें कि वो थोड़ा सा टेस्ट कर लें उसको कि ये चलेगा कि नहीं प्रोसीजर, और इसमें कोई मसला तो नहीं है डेटा कलेक्शन में। फिर कलेक्ट करें। स्टेप सिक्स पे अपने डेटा के इंटरप्रिटेशन करें, बताएं कि स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर्स के ज़रिए इसमें से क्या नतीजा निकल रहा है, क्या तस्वीर बन रही है। उन रिजल्ट्स को प्रेजेंट करें, एनालाइज करें एक रिपोर्ट की शक्ल में, और अपनी रिपोर्ट में सजेस्ट करें आपका डाटा कहाँ और कैसे इस्तेमाल हो सकता है। You cannot create experience, you must undergo it. Albert Camus twentieth century का एक बहुत बड़ा फिलोसफर जिसने ये बात कही है कि एक्सपीरियंस को आप क्रिएट नहीं करते, आप उसमें से गुजरते हैं।